अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं द DEBATE। बहनों भाइयों, 20 जनपद और उनमें आने वाली 113 सीटें, प्रथम और दूसरे चरण का चुनाव UTTAR PRADESH का भाग्य तय करने जा रहा है। इन दो चरणों के चुनाव से तस्वीर साफ होगी कि पांच कालिदास मार्ग और लोक भवन के पंचम तल पर हुकूमत किसकी होगी। पहले और दूसरे चरण के चुनाव से ही UTTAR PRADESH की तस्वीर का रुख बहुत हद तक साफ होने वाला है। पहले चरण का मतदान अब से कुछ घंटों बाद यानी 10 तारीख को होगा और उसके बाद 14 तारीख को दूसरे चरण का मतदान, यानी कि एक हफ्ते के अंदर UTTAR PRADESH की तस्वीर क्या बनने वाली है, इसका एक धुंधला चित्रण आपके समक्ष विद्यमान होगा। क्या होने जा रहा है UTTAR PRADESH में और पश्चिम UTTAR PRADESH के ये 20 जनपद UTTAR PRADESH के बाकी 55 जनपदों का भी भविष्य अपने साथ लिखने जा रहे हैं। हम इस विषय पर आज चर्चा करेंगे। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH का चुनाव हमेशा की तरह बहुत ही रोमांचक दौर में पहुंच चुका है और ये रोमांच इस कदर बढ़ चुका है कि अब सत्तारूढ़ दल हो या लार्जेस्ट अपोजिशन, सभी के दिल की धड़कनें बढ़ गई हैं। क्या होगा UTTAR PRADESH में, किसको यूपी की सत्ता मिलने वाली है? क्या भारतीय जनता पार्टी अपना किला बचा पाएगी? क्या 1985 से हर बार टूट रहा मसला, यानी 1985 के बाद UTTAR PRADESH में किसी भी पार्टी की सरकार रिपीट नहीं हुई, क्या बीजेपी उस मिथक को तोड़ने में कामयाब होगी या फिर यह मिथक कंटिन्यू रहेगा? और समाजवादी पार्टी लार्जेस्ट अपोजिशन और उसका अलायंस क्या वापस 2017 में अपनी खोई हुई सत्ता को 22 में पाने में कामयाब होंगे? ये कौन तय करेगा? ये जनता तय करेगी। जनता में भी कौन तय करेगा? माहौल तय करेगा। और वो माहौल कहां से बनेगा? पश्चिम से बनेगा। पश्चिम में कहां से बनेगा? 20 जिलों से बनेगा। वो 20 जिले कौन से हैं? पहले और दूसरे चरण के। एक जगह 58 सीटें पहले चरण की, दूसरी जगह 55 सीटें दूसरे चरण की। इन 113 सीटों पर होने वाला चुनाव और मतदान बहनों भाइयों बहुत हद तक स्पष्ट कर देगा कि UTTAR PRADESH में सरकार किसकी बनने वाली है, UTTAR PRADESH के मुद्दे क्या होंगे। और मैं हमेशा की तरह फिर इस बात के लिए आपको बताना चाहता हूं कि इस बार किसी का ना तो एजेंडा चल रहा है, ना किसी का प्रोपोगंडा चल रहा है। इस बार जनता अपने मुद्दों को लेकर अडिग है। किसी भी राजनीतिक दल, मैं फिर से यह शब्द दोहराना चाहता हूं, किसी भी राजनीतिक दल का कोई भी एजेंडा, प्रोपोगंडा, कोई भी जुमला कोई भी वायदे दावे जनता को प्रभावित नहीं कर पा रहे हैं। बहुत अरसे के बाद मैं पहला ऐसा चुनाव देख रहा हूं जहां राजनीतिक दलों के हर पैंतरे फेल हो रहे हैं और जनता में गहरी खामोशी है। कौन बोल रहा है? कार्यकर्ता बोल रहे हैं। कौन बोल रहा है? नेताओं के भाषण बोल रहे हैं। कौन बोल रहा है? सभी दलों के पदाधिकारी बोल रहे हैं। कौन बोल रहा है? स्टार प्रचारक बोल रहे हैं। पर जिसको सरकार बनानी है, जिसको वोट डालना है, उसने कंप्लीट चुप्पी अख्तियार कर रखी है। जनता के मन को पढ़ पाना बहनों भाइयों इस बार बहुत ही मुश्किल है राजनेताओं के लिए। जो भी बेचैनी दोनों खेमे में आप देख रहे हैं वो बेचैनी स्वाभाविक है, क्योंकि अनुभवी नेताओं को पता है कि ऐसी खामोशियां हमेशा सुनामी लाती हैं, कभी पक्ष में कभी खिलाफ। जब जनता खामोश हो जाए तो निर्णय कुछ बड़े होते हैं। वो निर्णय कुछ भी हो सकते हैं, सत्ता के पक्ष में भी हो सकते हैं, सत्ता के खिलाफ भी हो सकते हैं। तो ऐसा क्या हो गया इस बार कि जनता राजनीतिक दलों के और नेताओं के एजेंडे को खरीद नहीं रही है, ले नहीं रही है, स्वीकार नहीं रही है। कोई नारा बुलंद नहीं हो पा रहा है, कोई जुमला बुलंद नहीं हो पा रहा है। फिर लौटकर उसी बात पर आता हूं, ना कोई एजेंडा है ना कोई प्रोपोगंडा है, चुनाव जनता का है। और मैं खुद कई बार चुनाव, कई चुनाव कवर कर चुका हूं। मुझे खुद हैरानी हो रही है कि इस बार जनता राजनीतिक दलों के जाल में आ क्यों नहीं रही है। क्या है जनता के मन में, चल क्या रहा है, लोग सोच क्या रहे हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि प्रथम और दूसरे चरण के चुनाव बहनों भाइयों UTTAR PRADEsh के लिए बेहद निर्णायक है। ये तय कर देंगे कि UTTAR PRADEsh का आगे पांच साल का भविष्य क्या है, किसको फर्श से अर्श लाना है और किसको अर्श से फर्श लाना है। ये दो चरण के चुनाव से बहुत चीजें स्पष्ट होंगी। धुकधुकी दोनों तरफ है, सिर्फ एक तरफ नहीं है, क्योंकि जनता की नब्ज पकड़ पाना इस बार सबके लिए बड़ा मुश्किल होता जा रहा है कि दरअसल पब्लिक के मन में क्या है और इतनी गहरी खामोशी का कारण क्या है। क्योंकि जो कुछ भी अंदर है बहुत तूफानी है, जिसका अंदाजा हमें आपको भले ना हो, बुद्धिजीवियों को भले ना हो, राजनीति के तथाकथित चाणक्यों को भले ना हो, लेकिन उन लोगों को जरूर है जो चुनाव लड़ रहे हैं, जो प्रत्याशी हैं, जो स्टार प्रचारक हैं, जो बड़े पदों के दावेदार हैं। जनता के मिजाज को वो समझने हैं, समझते हैं।
तो इस बार जनता के मन में क्या चल रहा है, जो इस मिस्ट्री को डिकोड कर लेगा चुनाव जीत जाएगा। कुछ बयान सुने आप।
मुंबई में श्रमिकों को टिकट दिया गया, मुफ्त में टिकट दिया गया, लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र में हमारे पर जो बोझ है वो जरा कम हो, और जाओ तुम UTTAR PRADEsh के हो, तुम बिहार के हो, जाओ वहां कोरोना फैलाओ।
और कहते हैं साहब विकास तो समझ में आता है, लेकिन ये बुलडोजर का मतलब क्या है? मैंने कहा ये भी समझ जाओगे, चिंता मत करो, अभी बबुआ के बबुआ ही रह गए हो, कुछ दिनों के बाद अभी समझ में ये भी आ जाएगा कि बुलडोजर का मतलब क्या होता है।
भारतीय जनता पार्टी का काम है झगड़ा लगाना, भारतीय जनता पार्टी का काम है झूठ बोलना, और उनके नेता अगर छोटे हैं तो छोटा झूठ बोलेंगे, बड़ा नेता है तो बड़ा झूठ बोलेंगे, और अगर उनसे बड़ा है और सबसे बड़ा नेता है तो सबसे बड़ा झूठ बोलेगा।
सपा व बीजेपी आदि की बनी सरकार में भी यूपी की जनता अधिकांश मामलों में काफी ज्यादा दुखी रही है।
2013 के मुजफ्फरनगर दंगे के बाद पश्चिम UTTAR PRADEsh पूरी तरह बदल गया था। 2014, 2017, 2019 वोटिंग पैटर्न पूरी तरह से बदला था। क्या पश्चिम UTTAR PRADEsh 2013 के पहले के एरा में पहुंच चुका है, या फिर उसका वोटिंग पैटर्न 14, 17, 19 जैसा होगा? जो भी परिणाम होंगे और जो भी जनता की नब्ज होगी, इन्हीं दो ध्रुवों के बीच में टिकी हुई है। 2013 के पहले का पश्चिम UTTAR PRADEsh, 2013 के बाद का पश्चिम UTTAR PRADEsh, पश्चिम कौन चुनेगा, ये चीजें इस पे स्पष्ट होने वाली हैं।